को कहाणा चाहेंगे आज कर दुदेंट्स को पता नहीं क्या होगिया एक लड़की के पिछे पगलाया है कहता है कि लब हो गया भाई दुनिया में लब नहीं होता या किसी से यह सबको माम लिए मैन तुछता है पूम्हारी और गत्रेक्ट हो रहा है तो उसको छुपाने के ल लेकिन आप अपने माता पीता से कहिएगा कि हमको एक लाग की ज़रूरता रियल में भी अगर हो जाएगा तो वो अपना सरीर बेच देंगे आपके लिए लेकिन वो नहीं बेचेंगे ये होता है love लेकिन लोग attraction को love करते हैं उसके लिए पूरी जिंदगी बरबाद कर देते हैं ये सब बहुँ गलत चीज़ है जो आप अपना करियर छोड़के अगर इस सब चीज में जाएगा तो पूरी life बरबाद हो जाएगे आप जो रिस्ता खोशते हैं अपना college में coaching में ये सब permanent रिष्टे नहीं हो सकते हैं हाँ आप गल्फरेंड से साधी करेंगे तो ये आपके लिए best लड़की होगी लेकिन माबाब जो ढूल के लाएंगे जो भगवान आपके लिए बनाया है वो लड़की आपके लिए unique होगी if you will best you will number one and if you will unique you will only one तो याद रखिये का जो भगवान आपके बना के जोड़ता है वो रिष्टा सबसे अच्छा होता है अपने माबाब को दिखिये न क्या जगड़े नहीं हुए लेकिन आज भी वो लोग एक साथ रहते हैं लेकिन फिर भी आप देखिये आज कल के जो वेस्टर्न कल्चर आ गया है क्या वेस्टर्न कल्चर हो गया है समझ में नहीं आता है प्यार और छोहारा इसकी जिंदगी नहीं एक साल होती है एक साल में खराब हो जाता है यह वेस्टर्न कल्चर है हमारी भारत की संस्कृति नहीं है हम गर्व करते हमें अहुकार है में गुरूर है अपने भारत की संस्कृती पर जहां एक छोटी सी बच्ची भी गुडिया खरीती है ना तो उसके लिए डुपट्टा खरीती है और अगर आपको दिन लगाना ही है तो किताबों से लगाना यार बेवफा भी निकलेगी तो मुकदर बना के जाएगी दिन सबके लिए 24 गंटा का होता है ऐसा लिए क्या न कि आपको अलगत से दिना अपक के लिए करोर पती?... आपको क्या बनना है क्योंकि बरसो बाद ये मिलेगन आप से तो यह नहीं पूछेंगे कि कितनी गर्ल्फरेंड है लोग पूछेंगे कमाता कितना कि दुनिया का उसूल है लोग कभी भी आपसे खरियत नहीं आपकी हैसियत पुछते हैं लोग एक दूसरे से बादा करते हैं कि तुम्हारा जिंदीगी वर साथ निवाएंगे कोई किसी का साथ नहीं निवाता है लोग अर्थी और जनाजा भी ले जाते हैं न दो कदम तो बदल बदल के ले जा रहे हैं और लोग वादे कर रहे हैं कि जिन्दिगी वर साथ निभाएंगे, कोई साथ नहीं निभाता है, हम आप सब लड़का-लड़की से कहना चाहेंगे, कि अभी वक्त है, अभी सर जुका के पढ़ लिजिए, वादा है आपसे कि जिला में सबसे दर उदर वो खुशी, खुशी तो आप लोगोंने कभी देखा ही नहीं, कोई स्टुडेंट अभी तक खुशी नहीं देखा, हम आपको वेक्तिवर्द बताते हैं, देखिए, खुशी कम मिलेगी आपको, जिस दिन आपको जॉब मिलेगा और जो पहली सेलरी मिलेगी, वो पहली नहीं खुशी है, जब आप अपनी पहली सेलरी ले जाके अपनी मा के हाथों में देगे ना, तो आपके आखों में आसू होगा, आप याद करेंगे कि जिस मा की उंगलियों को पकड़ कर हमने चलना सिखा, आज उसको हमने अपनी पहली कमाई दिया है, और जब कमाने लगेंगे ना, तव समझ में आएगा, कि लाखों रुपे की एहमियत कुछ नहीं है, वो एक रुपे के आगे, जब माई स्कूल जाते वक्त दिया करती थी, और गौर से देखा कर अपने माबाप के आखों में, ये वो आईने होते हैं, जिसमें बच्चे कभी बुड़े न नहीं दिखता, अंकार नहीं करना चाहिए, छट को बहुत गुरूर था, छट होने का, एक मंजील और बनी और छट फर्स हो गया, अंकार कभी नहीं कीजिएगा, तुफान जादे होती है, तो कस्ती डूब जाती है, और घमंड जादे हो जाती है, तो हस्ती डूब जाती है जिस दिन आपको घमंड होने लगे आपने आपके उपर कि हम बहुत बड़े हो गए हैं हम बहुत पढ़ली हैं, हम बहुत successful man हो गए, हम बहुत बड़े business man मतलब जिस दिन आपको घमंड हो गया उस दिन आप समसान घाट में जाके दिखेगा आप से नायाब लोग, आप से अच्छे अच्छे लोग वहां खाक बन गए दुनिया में किसी से जलन नहीं रखनी चाहिए, देखिए माचीस जो होता है दूसरे को जला देता है लेकिन कभी माचीस को देखें वो खुद को भी जला लेता है अगर आप दूसरे की बुराई करेंगे, दूसरे के पीछे रहेंगे तो इसमें आपका लॉस होगा और अगर आपकी कोई बुराई कर रहा है तो आपको खुश होना चाहिए, क्योंकि आप आगे बढ़ रहा है बुराई उसी काय लोग करते हैं